तो देखिए आईफून की नए मॉडल का इंतिजार अब खत्म हो गया है केलिफोर्निया में हुए मेगा एविंट में आपल की तीन नए स्मार्टफोन लाँच के गए है कौन से हैं ये स्मार्टफोन और क्या है इनके खास्यत दिखाते हैं आपको स्मार्टफोन की नए पीड़ी अब लोगों के सामने हैं वो भी एक नहीं तीन तीन नए अवतारों के साथ कैलिफोर्निया के स्टीव जॉप्स ओरिटोरियम में आयोजित भव्य कारिक्रम में एपल के CEO टिम कुप ने नई PD के स्मार्टफोन से दुनिया को रूबरू कराया लोगों को इंतजार था आईफोन 8 और आईफोन 8 प्लस का लेकिन आईफोन के 10 साल पूरे होने पर दुनिया के सामने इनके अलाबा कई खूबियों से लैस आईफोन X भी लॉच्च कर दिया जिसे आईफोन 10 कहा जा रहा है ये नए स्मार्टफोन आईफोन 7 से कई मामलों में अलग और बहतर है एक एक कर हम आपको नए आईफोन के खूबियां बताते हैं सबसे पहले बात आईफोन 10 की आईफोन X में होम स्क्रीन नहीं है और इसका डिस्प्ले एज टो एज है पूरा फोन ग्लास डिजाइन है ये 64GB और 256GB दो वेरियंट में होगा आईफोन X में फेस डेक्शन फीचर डाला गया है यानि फोन की तरफ देखने भर से ही आप उसे अनलॉक कर सकते हैं इंफ्रारेट कैमरा होनी की वज़ज से अंधेरे में भी यूजर का फेस डिटेक्ट कर सकता है इसे पॉलसेंट इफेक्ट के साथ सिल्वर और स्पेस ग्रे कलर में लॉंच किया गया है आइफोन एक्स बाइस सितंबर से अमेरिका के मार्केट में उपलब्ध होगा इसकी कीमत 999 डॉलर होगी भारत में इसकी कीमत 80-90 रुपए के बीच हो सकती है आइफोन 8 भी कई खूबियों से लैस है इसमें 12 मेगा पिक्सल का रियर कैमरा डिजाइन में बदलाब नहीं है लेकिन आइफोन 8 प्लस में दो सेंसर दिये गए है इसमें आडियो पर खास ध्यान दिया गया है इसमें खुबी है कि आबजेक्ट की तरफ बढ़ते ही आवाज भी बढ़ जाती है और आबजेक्ट के पीछे होने पर आवाज कम हो जाती है आइफोन 8 64 GB और 256 GB के दो मॉडल्स में आएगा ग्लास फ्रंट और बैक के साथ दोनों फोन सिल्वर, स्पेस ग्रे, न्यू गोल्ड कलर में लॉंच किये गए हैं आइफोन 8 के खीमत 699 डॉलर से शुरू होगी भारत में कीमत 60,000 रुपए के आसपास होगी जबकि आइफोन 8 प्लस के खीमत 799 डॉलर से शुरू होगी भारत में इसके खीमत 70,000 रुपए तक हो सकती है 15 सितंबर से आइफोन 8 और आइफोन 8 प्लस की प्री बुकिंग शुरू होगी आइफोन के तीनों नए स्मार्ट फोन की सबसे बड़ी खुबी होगी इसका वायरलिस चार्जिंग यानि बगएर तार के फोन चार्ज हो जाएगा तीन नए आइफोन के अलावा एपल ने नया स्मार्ट वॉच और एपल टीवी भी लॉंच किया है